यावान अर्क उत पाली सर्वत संप्लुतो दके तावान सर्वेशु वेदेशु ब्राहनस्य विजानत यावान अर्क उत पाली सर्वत संप्लुतो दके तावान सर्वेशु वेदेशु ब्राहनस्य विजानत चारों ओर से लबालब भरे हुए बड़े मानसरोवर के हुने पर जितना प्रयोजन पोखरे में रह जाता है उतना ही प्रयोजन विशेश ग्यानवान ब्राहमन वत्स का सब वेदो ब्राहमा वाक्य रूपी मुर्लियों में रह जाता है अर्थाज साक्षाद भगवान द्वारा सत्य ग्यान मिल जाने से वेदाधी पढ़ने की कोई जरूरत नहीं रहती चारों ओर से लबालब भरे हुए बड़े मानसरोवर के होने पर जितना प्रयोजन पोखरे में रह जाता है उतना ही प्रयोजन विशेश ग्यानवान ब्राहमन वत्स का सब वेदो ब्राहमा वाक्य रूपी मुर्लियों में रह जाता है अर्थाच साक्षाद भगवान द्वारा सत्य ज्यान मिल जाने से वेदाधी पढ़ने की कोई जरूरत नहीं रहती कि जितना प्रयोजन पुदपा ने एक छोटे से ताग तलया में रहता है कि उसी व्यक्ति का जिसने सागर में इसनान किया हो तो उसे छोटे से ताल तलया का क्या महतु रह जाएगा कोई महतु रहेगा जिसको रोज सागर में इसनान करने को मिलता हो उसे ताल तलया में इसनान करने का क्या महतु रहेगा कोई महतु नहीं जैसे तुम बच्चों को फर्स क्लास मुरली मिलती है कोई को सेकंड क्लास टैप रिकार्डर से मिलती है फिर कोई को थर्ड क्लास मुरली मिलती है कागस से पढ़ने की सुनने की तो जिनको फर्स क्लास मुरली आए दिन मिलती रहती है उनके लिए थर्ड क्लास मुरली की क्या आवश्यक्ता रह गई कोई प्रियोजन नहीं कोई अर्थ नहीं